दोस्तों आज मैं आपके लेके आया हूँ न्यू लाँच रॉयल एंट फील्ड क्लासिक 350 सिग्नल सीरीज डूल चैनल ABS का रिव्यू क्लासिक 350 में बहुत सारे बदलाब हुए हैं कुछ नई फीचर्स इसमें अपडेट किये हैं अब इसका प्राइस भी पहले से बढ़ गया है इसकी नई औरोड कीमत क्या है फीचर्स क्या है माइलेज क्या है यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी और यहां पर आपको मिल जाते हैं इंडिगेटर जो की बल्व में दिये गए हैं और इसका फ्रंट मटगाट दिया गया है मैट फिनिस के साथ और इसके सस्पेंशन के दौनों साइड में मिल जाते हैं रिफ्लेक्टर जैसा कि यह बाइक डूवल चैनल को मिल जाते हैं और टेलिसकॉपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन दिये गए हैं जिसमें 130 mm का ट्रेबल दिया गया है अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके सबसे बड़े बदलाब की तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है जैसा कि यहां से आ अब आप स्पीट देख सकते हैं और यहां पर टन सिंग्नल इंडीकेशन राइट गीर न्यूट्रल इंडिगेशन राइट और बैटरी इंडिकेशन एवी की digital में है और यहां पर Royal Enfield Classic 350 का logo मिल जाता है जो की काफी premium लग रहा है और इसकी जो handle war rod है वो आपको black matte finish की मिल जाती है और इसके side mirror है वो भी आपको matte black finish के मिल जाते हैं और यहां से आप इसके जो है trip meter की button को देख सकते हो और यहां पर आपको switches मिल जाते हैं low beam high beam switch indicator और horn का switch मिल जाता है इसी में आपको passing का switch मिल जाता है और इसके दूसी side में चलें तो यहां पर आपको self का switch मिल जाता है इसी में आपको engine kill का switch मिल जाता है नीचे की side में आपको hazard का switch मिल जाता है अगर इसको side profile की देखें तो यहाँ पर आपको बहुत सारे changes देखने को मिल जाते हैं जैसे कि इसका silencer change कर दिया है इसका engine change कर दिया है इसका frame भी change कर दिया है इसकी seat change कर दिया है और इसका जो color और जो graphics हैं वो भी change कर दिये हैं और इसके fuel tank के उपर आपको मिल जाता है Royal Enfield made like a gun का सकते हो और बात करें इसकी seat की तो यहां पर आपको पहले से काफी बैतर quality की seat इस bike में मिल जाती है इसकी जो कुसिंग है वो भी काफी premium quality की और काफी soft दी गई है और इसके नीचे की side में चलें तो यहां पर इसके panel के उपर आपको signal 350 का logo मिल जाता है जैसा कि यह signal series की bike है और यहां पर आपको matte blackness मिल जाती है और यहां पर आपको एक carry hook मिल जाता है और इसके रियर में twin tube emilson sock absorber basic step adjustable pre-loaded type के suspension दिये हैं और यहां पर आपको 120 y 80 section के tire size मिल जाते हैं जो की 18 inch के spoke wheel के साथ दिये गए हैं इसके spoke wheel है वो आपको matte blackness के मिलते हैं और इसके पीछे की side में भी आपको ABS braking system मिल जाता है 270 mm diameter की disc brake के साथ में और इसके पीछे की side में चले हैं तो यहां पर आपको grab handle दिया गया है जो की metal का है और यहां पर आपको TP 28 की bedging मिल जाती है और यहां पर आपको glossy finish मिल जाती है इसकी जो tail lamp है वो आपको round shape में मिल जाती है जो की काफी unique design की दी गई है और इसके जो indicator है वो आपको bulb वाले मिल जाते हैं और दोस्तों इसके दूसरी side में चले और यहां भी signal 350 का sticker दिया गया है और इसके fuel tank के उपर आपको जो है roll and field का 3D में logo और यहां पर आपको 40 का graphics देखने को मिल जाता है sky blue और white color के combination में यहां पर आपको numbering दी गई है और इसके पीछे की side में आपको black color का sardi guard मिल जाता है जो की company fitted है और यहां पर आपको जो है engine cutoff का sensor दिया गया है और यहां पर आपको 170 mm की ground clearance मिल जाती है इस bike में और इसका curve weight है 195 kg तो आप जैसा कि यहां से आप इसके engine की design को देख सकते हो एक नया engine इस bike में आपको देखने को मिल जाता है नई design के साथ में और दोस्तों इस bike में आपको जो है vibration की कोई भी सिकायद देखने को नहीं मिलेगी जैसा कि इसका जो engine है वो काफी अच्छा दिया गया है पहले classic 350 में engine जो आता था उसमें vibration की problem बहुत रहती थी उसको अब हटा दिया गया है अब बात करें इसके engine और power की तो यहां पर आपको 349.34 cc का air oiled cooled forest rock spark ignition bs6 engine दिया है इसकी maximum power है 20.21 ps की 6100 rpm पर इसका maximum torque है 27 nm का 4000 rpm और यहां से आप इसके engine की दूसरी side को देख सकते हो जो की यहां पर आपको और यहां पर आपको break pad देखने को मिल जाता जो की काफी unique design के दिये गए है और इसके engine की उपर royal end field की branding मिल जाती है और यहां पर आपको clutch की wiring और इसके engine के head के उपर एक spark plug दिया गया है और इसके exhaust के corner की side में देखोगे तो यहां पर आपको oxygen sensor देखने को मिल जाता है जो की BS6 की पैंचान मानी जाती है और यहां से आप इसके exhaust को देख सकते हो जो की matte blackness में दिया गया है totally और इसके नीचे की side में देखोगे तो यहां भी आपको एक metal की plate इसके उपर देखने को मिल जाती है catality converter के उपर और इसके जो exhaust की design है वो पूरी की पूरी चेंज कर दिया है पूरा इसका जो exhaust है वो change कर दिया है पहले इसमें लंबा सा exhaust मिलता था लेकिन अब इसमें आपको थोड़ा चोटा सा exhaust मिलता है और इसका जो sound है वो भी आपको काफी मजेदार लगने वाला है जैसा कि मैं अभी आपको इसका sound सुनाने वाला हूं तो दोस्तों आपको इसके exhaust का और इसके engine का sound सुना देता हूं तो सबसे पहले हम bike की key को on कर लेते हैं तो यहां से में इसके self को दबा देता हूं तो जैसा कि इसका जो एक जो एक जोस्ट है वो एक नई टेजान के साथ बेज किया गया है तो इस एक जोस्ट में जो sound है उसमें आपको एक road का सुनने को जरूर मिलेगा जो कि एक गुलट की पेंचान मानी जाती है तो अब बात करें इसके मायलेज की तो अगर आप इसको सिटी में ड्राइब करते हैं तो इस बाइक में आपको 35 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से मायलेज मिल जाएगा अगर आप इसको highway पे run करते हैं तो इस bike में आपको 41 kmpl का आसानी से mileage मिल जाएगा दोस्तों अब बात करते हैं इसके price की तो ये है Royal Enfield Classic 350 का signal series और इस color का नाम है डिजट सेंड color इसकी एक सोरूम कीमत है 2,4,366 रुपे इसकी on road कीमत है 2,34,918 रुपे तो ये on road price मैंने आपको बताया है Royal Enfield सोरूम, चिनार पार्क, नौवा, पारा, कॉलकता सोरूम का अगर आप कॉलकता या असपास से हैं तो इस सोरूम पर बिजट करके आप test drive ले सकते हैं और इस bike को भी खरी सकते हैं दोस्तो अगर आप other state से हैं तो बिल्कुल भी टेंसन ना लें आप अपनी city का नाम कमेंट कर देना मैं आपको आपकी city का on road price reply करके बता दूँगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को जासे आदा लाइक करें कमेंट करें सेयर करें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबा देना थैंक्यू दोस्तो मिलते हैं अगली वीडियो में